वेल्कम टू नेक्स एक जाओं आज है 25 दिसम्मर 2022 और 25 दिसम्मर 2022 से करेंट अफेस के जितने भी इंपोर्टेंट कुश्यन मन सकते हैं चारे हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे और हर कुश्यन से रेलेटेड इंपोर्टेंट प्रेक्ट वी मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो वाध्यान से देखिए लाश्टम मैं आपसे कुश्यन पोचूँगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है आज किस वीडियो के पीडियो के डिसकसिन से डाउनलोड कर सकते हैं पीडियो आप मारे टेलिग्राम गुरूप से भी डाउनलोड कर स समय से राश्टी उपवोगता अधिकार दिवस घंणा गया ईंबीच और चौवडियो को राश्टी उपभोगता अधिकार दिवस मनाए गया तो इस कुश्यन का बब ऑप्सिन अब 24 दिकम्बर को यह क्यों एसी दिन 1986 में उपवोक्त संरक्षड अधिनियम 1986 को राष्टम पती की सेहमती प्राप्त होई थी एसलिए हर साल 24 दिसंबर को राश्टी उपवोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है अच्छा दिसंबर में अब तक जितने भी इंपोर्टेंडे मनाये गए हैं सारे मेंने यह पर बिल्कुल सेक्वेंस में लिखती हैं आप वीडियो को पॉस्ट करिए और इन इंपोर्टेंडे को एक बार रिवाइज जरू करिए अच्छा आज किस वीडियो का हम टार्गेट रखते हैं 40 यह लाइक का तो अगर यह पहले अपने लेक टार्गेट पिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टार्गेट को अचेव करने में लगा दो आपकी लाइफ ऑटमेटिकली अच्छी हो जाएगी नेक विशिन है हाले में किस राज के राज़िपाल ने धर्म की स्वतंता संसुधन अधिनियम को पूत्ति तो उत्तराखंड तो यह है मैपने उत्तराखंड की कैपिटल क्या है रादू में गुरूमेच सिंघ अच्छा उत्तराखंड में अभी उत्तराखं फॉर्ट को नये से हलदवानी सिफ्ट किया गया है उत्तराखंड ने 9 अममर को अपना इस्तापना दिबस मनाया उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने लगपती डीडी मेले का सुबारम किया उत्तराखंड के आली मिलिटरी स्टेशन में रक्षा मंतरी ने सस्त्र पूजन किया और रक्टदान अमनत महुत समय उत्त्राखंड को दूसरा इस्तान मेला है। अचहा उत्त्राखंड में जिम कॉर्वेट नेशनल पार्क है। अब सबसे पुराना है, इसलिए इसका पूर नाम पूचा जाता है, इसका पूर नाम है हैली नेशनल पार्क, उत्राखंड में राजाजी नेशनल पार्क भी है, उत्राखंड में फूल देही तिवार मनाय जाता है, फूलों के घाटी भी उत्राखंड में है, इतना आप उत् इसने बिन फ्यूचर 6522 प्राप्त किया है तो IAT की प्रोफेसर है प्रोफेसर थलपिल प्रदीब इनूने अभी बिन फ्यूचर Special Prize 2022 प्राप्त किया तो इसकुशन का बे आप्सन से यह प्रसिद सूध करता और IIT मद्रास के प्रोपेसर हैं यह प्रोपेसर थल पिल प्रदीप इनों नहीं अभी Bin Future Special Prize 2022 प्राप्त किया अच्छा अभी Rising Star of the Year पुरुसकार के लिए अंतिम पंगाल को नामित किया गया अबनी लेखरा को पैरा Sports Person of the Year का पुरुसकार मिला है गांदी मंडिला पुरुसकार से दलाई लामा को सम्मानित किया गया और अजीत अंजुम और आर्फा खानम से इरवानी को कुलदीब नईयर पत्रकारिता सम्मान मिला है हाली में नौर्थ एस्ट फेस्टिवल कहां सुरू हुआ है तो नौर्थ एस्ट फेस्टिवल ये नई दिल्ली में सुरू हुआ तो इस कुशिन का से आप्संस है ये नौर्थ एस्ट फेस्टिवल नई दिल्ली में सुरू हुआ है और नौर्थ एस्ट में परेटन को बड़ावा देना और बिभिद जो नौर्थ एस्ट की संस्कृती है उसको लोगों तक पहुचाना इसका मैन परपज है तो ये अभी नई दिल्ली में शुरू हुआ और नई दिल्ली के जवाहर लाल नहरू स्टेडियम में ये शुरू हु हाली में किस राजी की मुख्यमंतरी ने 19 सहरों और कस्वों में ड्रिंक फ्रॉम टैप सुविदा शुरू की है तो अभी उडीसा के चीपनिश्टर ने 24 घंटों के लिए ड्रिंक फ्रॉम टैप सुविदा ये शुरू की है तो इस कुशिशन का भी आप्सन सही है इसमें क् 2400 घंटे टैप से जल मिलेगा अब उडिशा तो ये है मैप में उडिशा उडिशा की केपिटल के है बुबनेसर उडिशा की चीपनिश्टर कौन है नबीन पटनायक और उडिशा की गवर्नर कौन है गनेशी लाथ अच्छा उडिशा में है वेलर दीप और वेलर दीप का ना गोशनकी उडिशा सरकार ने राजी को दोजर तेज तक सिलम मुक्त वनाने की गोशनकी है। उडिशा में चिलका लेख है। ये भारत की सबसे बड़ी खारेक पानी की लेख है। उडिशा में रसी कुलिया बीच है, गुल्डन बीच है। उडिशा में लिंगराज टेंपल है, कुडार टेंपल है और जगरनाट टेंपल है। ने क्योशन है। भारत और किस देश की बी अब जापन तो ये है मैप में जापन जापन की केपिटल क्या है टूकियू जापन की करणसी क्या है येन और जापन की प्रजेंटर पे प्रामिस्टर कौन है फुमियो किशिदा अच्छा अभी मालाबार एक्ससाइज 2022 जापन में सुरू हुई है जापन ने समलेंगिक कपल क के लिए एक साज़ेदारी प्रमणपत्री योजना शुरू की है जापान ने निहुंसू के लिए जी एट एक पाने के लिए आविदन किया जापान गर्बते मैलाओं पर पुनर विवाब प्रतिबंद अठाएगा बारत और जापान की नौसिना के बीच जिम मैक्स 2022 सेन्य अ पहली मुस्लिम महिला फाइटर वनने वाली हैं तो सानिया मिरजा ये उत्तर प्रदेश के मिरजा पुर की हैं और ये इंडियन एर फूर्स में पहली मुस्लिम महिला फाइटर वनने वाली हैं तो इस कुशिन का C आप्सन से हैं ये हैं सानिया मिरजा इन्होंने एंडिये मे 149 रेंग असल की है तो ये अब भारत की पहली मुस्लिम महिला फाइटर बनेंगी अब ये उत्तर प्रदेश की है तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश की केपिटल क्या है लखनव और लखनव किस नदीक किरा रिष्थित है गोमती नदीक किरा रिष्थित है उत्तर प्रदेश की चेपनिश्टर है योगी आधिनात, उत्तर प्रदेश की गवर्नर है आनंदी बेन पटेल, उत्तर प्रदेश का राज की पसू है बारे सिंगा, राज की पच्छी है सारस या क्रोच, राज की पुस्प है पलास और राज की ब्रच्छ है असोक का ब्रच् सरकार ने मत्रा प्रणदावन को 2041 तक कार्बन नीट्रल टूरिस्ट डेस्नेशन मनाने की गोश्ण की है उत्तर प्रदेश के पहले डेटा सेंटर का उद्गाठन ग्रेटर नर्डा में किया गया उत्तर प्रदेश में इस्तितरानी पुर्देश का त्रेपनमा टाइगर ने क्यूशन है किस संस्था ने 2022 इन नाइन चार्ट्स पर एक रिपोर्ट जारी की है तो ये बल्ड बैंक ने जारी की तो इस क्यूशन का बे ऑप्सन सही है बल्ड बैंक इसकी स्तापना कब होई 1944 में इसका हेड़कॉर्टर कहां पर है बॉसिंग्टन डीसी में और बल्ड ऱ्ट माल पास ने संसेे को अपना नया nd Ç यह पॉइंट किया है अच्छा अभी एर इंडिया के कम लागत वाले एरलाइन वेफसाय का प्रमुख आलोक सिंग को नामित किया गया परमढ उर्जा नियामक बुढ का अध्यक्ष तिनेज कुमार सुकला को नियुक किया गया पेटे उसा को संसद के उपरी सदन में उपाध्यक्ष के पैनल में नामित किया गया हाले में पेट्रोलियम मंत्राले ने किस सहर में संगेत कारिकरम dance to decarbonize आयोजित किया है तो पेट्रोलियम मंत्राले ने ये संगेत कारिकरम dance to decarbonize नई दिल्ली में आयोजित किया तो इस question का बे options है अब बात पेट्रोलियम मंत्राले की है तो present time पर हमारे पेट्रोलियम मंत्र कौन है हर देप सिंग पुरी कौन है हर देप सिंग पुरी ने Newton है के सीराजिके मुखिमंतरि ने एक उन्न इनर लाइन परमिट सिस्टम पोर्टल लाँज किया यह मड़ेपूर्व के chief minister नहें लॉच्च किया तो इस मिपोर होगी से सुविदा के लिए मड़ेपूर के चीपनिस्टर ने एक उन्नत इनर लाइन पर्मिट सिस्टम पोर्टल लॉंच किया अब मड़िपूर तो ये है मैप में मड़िपूर मड़पूर की capital क्या है MFAL मड़पूर की chief minister कौन है एन वेरें सिंग और मड़पूर की governor कौन है ला गडिशन अभी पूरबुतर ओलंपिक खेलों में मड़पूर लगातार दूसरी बार टॉप पर रहा है अमूर फालकन फेस्टिवल का सात्मा संस्कर्ड मड़पूर में मनाया गया MFAL में आम लोगों की सिकायतों के लिए CM the HACI portal का सुबारम किया गया खौंग जूंग दिबस ये 23 अपरेल को मड़पूर में मनाया जाता है पूर्वोतर का सबसे उचा राष्टी द्वाज जिसकी उचा ये 165 फीट है ये मड़पूर के बिश्टूपूर जिले में फैराए गया है ने क्यूशन है हाली में IPL इत्यास के सबसे महेंगे खिलाडी कौन बने है तो इंग्लेंड के क्रिकेटर है Sam Curran ये IPL इत्यास के अब तक के सबसे महेंगे खिलाडी बन गए है तो इस क्यूशन का बे उप्सन सही है इनका बेस प्राइस था 2 करोड रुपए लेकिन पंजाब किंग्स ने इनको 18.50 करोड रुपए में खरीदा है तो ये IPL इत्यास के सबसे महेंगे खिलाडी बन गए है ने क्यूशन है हाली में किसे BBC Sports Personality of the Year Award से नबाजा गया तो अभी बैथ मीड को BBC Sports Personality of the Year Award से नबाजा गया तो इस क्यूशन का बे उप्सन सही है ये हैं बैथ मीड ये एक फुट वाल खिलाडी है और इनको BBC Sports Personality of the Year Award से नबाजा गया है ने क्यूशन है हाली में लगातार कितनी बार महारास्ट ओपन की टाइटल स्पॉंसर्शिप टाटा मोटर्स वनी है तो लगातार पाँच मी बार महारास्ट ओपन की टाइटल स्पॉंसर्शिप टाटा मोटर्स को मिली है तो इस क्यूशन का A option सही है महारास्ट ओपन ये एक टैनिस टूर्नामेंट है ने क्यूशन है हाली में किसने रबेंद्र ना टैगोर साहित पुरुसकार 2021 जीता है तो अभी सुदीप सेन और सोमना कुमार इन दोनों ने रबेंद्र ना टैगोर साहित पुरुसकार 2021 जीता तो इस क्यूशन का A option सही है उपर योगत दोनों ये हैं सुदीप सेन और सोमना कुमार कला साहित और सामाजिक योगदान के लिए इनोंने रबेंद्र ना टैगोर साहित पुरुसकार 2021 जीता है अब लाश्ट वीडियो के question का answer लाश्ट वीडियो में आपसे question पूझाता कि प्युमा इंडिया ने किसे अपना brand master बनाया है तो अभी अनुसका सर्मा को प्युमा इंडिया ने अपना brand master बनाया है यानि कि इस question का बे option सहीज था और लगबग सभे मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा क्विश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो पर उन्हें आप अभी नहीं बूलते अब आपके लिए आज का कुश्चन है हाली में कहां चिल्लई कला की शुरुआत होई है चार ओप्सन दिये गए हैं इन में से आपको अपना अंसर बताना है और इसके अलाबा हम हमारे फेस्टूप पेज पर प्रेबियस एर कुश्चन डेली पोस्ट करते हैं तो आप फेस्टूप पर नेक्स एक्जम सर्च करके हमारा फेस्टूप पेज जो कर सकते हैं और कोई ठाऊट युडेलाइसें डिसक्स कर सकते हैं अचा आज किस उडियो का टारगेत जरू याद रखना आज किस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है, अलपल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेर जरू क्या करो, और आपके पास जो भी study related WhatsApp और फेजो ग्रूप हैं, उनमें आप इस वीडियो को शेर जरू कर दिया करो, तो यह था आज का हमारा करेंट अफेस का वीडियो, आपको यह वीडियो कैसा लगा, प्लेज कमेंट बॉक्स में जरू बताना, और अगर अभी तक भी आपने वारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे आप सब्सक्राइब जरू कर लेजिए, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी, जब बे आप से सब्सक्राइब करेंगे, तो बरावर में एक बेल आइकन में के आएगा, आप उस बेल आइकन में जरू क्लिक कर लेए, जिससे कि आपको डेली मौनिंग में करेंट अफेस की वीडियो मिलती रहे, नेक्स्ट एक्जाम और बेज बिद यू, टैंक्स पर वाचिं करेंगे टरू कुछ आपको त